आज हम इडली चटनी बनाने जा रहे हैं, इडली की, इडली भी हमने बनाई है, सबसे पहले में आपको इडली का बताती हूँ, एक प्याला उड़त की छिलके बिना की दाल और एक प्याला चावल भिजा दिया, पाच्छे घंटे बीजने के बाद उसे अच्छे से पिस लिय इडली का स्टेंड लिया उसमें हमने बाटर में थोड़ा नमक मिलाया और उसको थोड़ा सा पानी डाला थोड़ा पतला करने के लिए इस तरह से इडली स्टेंड में इडली बना ली इडली स्टेंड में इस तरह हमने इडली का स्टेंड लिया उसमें एक प्याला पानी मीचे रखा और बाटर में इसके बाद इसके बनाने के लिए आपको बताने जा रही है हमने चने की डाल लिया एक आधावाटी उसको अच्छे से शेख के पांच्छे घंदे के लिए भीजा दिया उसे तब तक शेखना है जब तक उसमें आरोमा आ जाती है चने के डाल की आने लगती है उसके बाद हमने ग्राइंड मिक्षर लिया उसमें हमने एक हरी मिर्ची और अध्रक डाला एक आधा इंच जितना चुकड़ा अध्रक डाला इसके बाद हमने थोड़ा सा आधा चम्मच नमक डाला उसमें हमने नार्यल के टुकड़े आधा वाटी नार्यल के टुकड़े ठोटे करके डाले और वो जो भीजी हुई दाल थी वो भी हमने उसमें साथ में डाल दी इसमें हम आधा चम्मच साधी लाल मिर्ची डाली और थोड़ा सा कच्चा जीरा डाला इसमें कच्चे जीरे का स्वाद बहुत अच्छा आता है और थोड़े से करी पत्ये डाल दी लिए हाट दसकरी पत्ये और अब इससे हम पीस देंगे और इस तरह हमारी यह चटनी बनकर तयार हो गई अब इससे हम एक बावल में निकाल लेंगे हमने चटनी जो बनाई है इसमें हम थोड़ा तड़का लगा रहे हैं जिससे यह चटनी ज्यादा स्वादिश्ट लगेगी अब ने दो चम एक दो चम जीतना तेल डाला है इसमें थोड़ी शीराई थोड़ी उड़क की दाल एक दम थोड़ी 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 अब थोड़ा जीरा डालना है उसके बाद एक लाल मिर्ची के दो टुकड़े करके और थोड़ी से करी पत्ता डालना है मिठे निम का यह सब अच्छे से खूट जाने के बाद ही हम यह पत्ते डालने हैं वालने के भी खूटब यह बाक दूज़ी हम आगाए वालने कुड़ी थोड़ी थोड़ी चाव़ी थोड़ीशमार्ट आप रज़ी कोश्ची रख वालने कुटव़ी थोड़ी थोड़ी हम रालना है यह हमारी एक चट्नी तयार हो गई अभी मैं आपको दूसरी चट्नी के बारे में बताती मैं सुधा किचन से सुधा शाह बोल ज़ेगी दूसरी चट्नी के लिए हमने एक कटी हुई मिर्ची और आधा इंच अद्रक का टुकडा लिया उसको डाला उसमें हमने थोड़ा करी पत्ता डाला दस पंद्रा थोड़ा अधा चम्मच कच्छा जीरा डाला और यह नारियल के टुकडे डाल दिए इसे पहले सुखाई पीच लेना है इसमें दो चम्मच शक्कर डाली और आधा चम्मच जीरा नमक डाला अब इसे हम पहले सुखाई पीच लेंगे उसके बाद उसमें दही मिलाएंगे यह हमारी सुखी चटनी पीच गई अब इसमें थोड़ा सा पानी डालके इसे और चलाएंगे अब यह जो पीच गई थी उसमें थोड़ी कोथमिर डालेंगे जो मैंने काटके दोके रखी हुई है विक्तुल थोड़ी सी डालनी है और अब गरम किया हुए और फोड़ा कुंगोना गरम किया दही एक वाटी जीतना डालेंगे यह हमारे में बोलते हैं कि डाल के साथ दही नहीं खाया जाता युदि उसे थोड़ा गरम कर लिया तो ही खाया जाता है मैं सुधा कीचन से सुधा शाव हो रही हूँ, जैन रेशिपी से बता रही है, हमारी हरी चटनी एक्तम पीज गई है, नारियल की इडली के साथ खाने वारी, अब इसे हम बावल में लेते हैं, उसके बाद उसे भोर्णियों, अब हम ये हरी चटनी जो है, उसे हम भोर्णियो ये एक चम्मच छोटा, तेल का रखा है, उसमें हम थोड़ी उड़त की दाग, पुजरा हो जाने के बाद खोड़ा जीरा, और बिल्कुल थोड़े से करी पत्ते के पांग डालते, इसे हम बज़ार देंगे, इसमें राइव अगेर नहीं डालना है, इस तरह हम इसको बज़ार देंगे, यह हमारी दूसरी चट्नी भी कैयार हो गई, इटली के साथ यह चट्नी बहुत अच्छी लगती है, और बनाने में बहुत जल्दी बन जाती है, इस तरह गरम गरम इटली के साथ, यह दोनों चट्नी है, बहुत टेस्टी लगती है, ठा बोसे बनाइब